जय हिंद साथियों, सभी भाइयों को राम राम। देखिए, आज हम बात करेंगे एमपी पुलिस का जो रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है, क्योंकि दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था, आप लोगों ने देखा होगा ये कि उसमें बहुत सारे जो भाई मेरे हैं, बहनें हैं, बहनें तो नहीं किए हैं लेकिन जो भाई हैं बहुत सारे उनको डाउट हुआ है कि रिजल्ट अभी नहीं आएगा। एक मैंने अभी वीडियो डाला था, लेटेस्ट वीडियो डाला हूँ, बहुत सारे भाई क्या है कि उनको निगेटिव जो है तो कमेंट्स में डाला हुआ है। लेकिन देखिए, मैं थोड़ा सा रिजल्ट के बारे में आपको जो चीज़ें हैं वो क्लियर कर देता हूँ। देखिए, हमें आपको ये लगता है, क्या आपको ये चीज़ लगता है कि अगर रिजल्ट अभी आ जाता है, ठीक है, मान लो हम मान के चलते हैं कि जनवरी में बहुत सारे लोगों ने ऐसा बोला है कि आपका जनवरी में जो है तो रिजल्ट आ ही जाएगा, ठीक है। इसमें कारण भी बहुत सारे हैं, मैं उसका एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूं कि दो लगभग तीन मेन ऐसे कारण हैं जिससे जो रिजल्ट है बहुत ही जल्दी आने वाला है। रिजल्ट आखिर कब तक आ सकता है? देखिए, रिजल्ट का टाइमिंग आखिर क्या है। अगर हम फिजिकल कर रहे हैं, यहाँ पर दो ऐसे कैटेगरी में स्टूडेंट बढ़ चुके हैं कि क्या है कि ठंड का सीजन है, बहुत सारे लोग उनको एक प्लस पॉइंट ये है कि वो बराबर उठ रहे हैं, टाइम में उठ रहे हैं और जो तो ग्राउंड में जा रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं अपना। लेकिन एक ऐसा भी आपको जो कैटेगरी है जो बिल्कुल ही फिजिकल नहीं कर रहा है, ठीक है, क्योंकि ठंड का टाइम है, उनको भी पता है कि थोड़ा सा आलस आ जाता है ठंड में, आप सभी को मालूम है, तो चीज़ें करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है जो सीरियस कैंडिडेट नहीं होते वहाँ तक। लेकिन अभी जो बात है, क्योंकि आपको पता होगा कि बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, लगभग लगभग तीन महीने तो बीत चुके हैं, तो रिजल्ट नहीं आया, तो बहुत सारे बच्चे क्या कि डीमोटिवेट हो चुके हैं, उनको क्या है कि चीज़ों को टैकल करना नहीं आ रहा है, वो कहीं ना कहीं इधर उधर जो तो भटकने लगे हैं, दूसरे एग्जाम की तैयारी में लग रहे हैं, या उन्होंने आशा छोड़ चुका है, आशा उन्होंने छोड़ दिया है। तो ऐसा नहीं है। देखिए, रिजल्ट जब भी आएगा तो एक ना एक दिन तो आना ही है, ये तो बात आपको भी पता है, क्लियर है कि रिजल्ट तो आएगा, या तो भर्ती कैंसिल होगी। लेकिन भर्ती कैंसिल होने का ऐसा कोई विशेष अभी कारण नहीं मिला है, जहाँ तक एमपी कांस्टेबल की मैं बात करूँ तो रिजल्ट तो आएगा ही आएगा और बहुत जल्द आएगा। जनवरी में बोल रहे हैं सभी कि आएगा, तो आप एक मान के चलो कि जनवरी में ही आता है। तो बहुत सारे भाई क्या है कि उनके नंबर अच्छे आए रिटर्न में, तो वो ये सोच रहे हैं कि मेरा जो तो फिजिकल बन ही जाएगा, कम से कम साठ सत्तर तो हम कर ही लेंगे। तो इस बार ये सब चीज़ें होना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि फिजिकल करना जो तो कांस्टेबल की अगर मैं बात करूँ तो एमपी पुलिस का पिछले चक्कर भी जब जो फिजिकल था, जो नॉर्मल था, तब भी लोग जो है तो फिजिकल में बहुत सारे लोग बाहर होते थे, बहुत सारे धुरंधर बाहर होते थे। यहाँ पर एम पी एस I में भी बहुत सारे धुरंधर बाहर हुए हैं। तो मैं तो यही बोलूँगा कि अभी आपको जितना भी टाइम मिल रहा है, ठीक है, जो भी भाई यहाँ पर, जो भी भाई बहन जो भी हैं, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो मैं तो यही बोलूँगा कि आपके एक जो कोना है, आप सौ परसेंट अगर हो तो दस परसेंट तो आपको कम से कम ये एक साइड में रखना है दिमाग में कि मेरे को रनिंग प्लस आपका जो फिजिकल है गोला वो लगातार करना है, कंटिन्यूअस करना है, क्योंकि जो रिजल्ट है वो कभी भी आ जाएगा, ठीक है। लेकिन आ जाएगा तो आपकी ये जिम्मेदारी है कि अगर आपका नंबर थोड़ा सा कम रह गया है तो आप कैसे जो है तो करके और कट ऑफ में और ज़्यादा आगे जा सकते हो ताकि आपका फाइनल सिलेक्शन हो सके, ना कि आप ये सब चीज़ें में लगे रहो कि रिजल्ट आएगा कि कब आएगा, कब हम आंदोलन वगैरह सब कुछ चलेगा। लेकिन मैं तो यही बोलूँगा कि आपको रिजल्ट का थोड़ा सा और वेट करना है और अपनी जो तैयारी है इन द सेंस ये जो फिजिकल की तैयारी है उसको और ज़्यादा इम्प्रूव करना है और ज़्यादा उसको बूस्टअप देना है और एकदम धार से चीज़ों को करना है, ताकि आपका अगर साठ नंबर आ रहा है फिजिकल में तो बीस नंबर प्लस हो जाए, दस नंबर और प्लस हो जाए, क्योंकि एक एक नंबर पॉइंट का नंबर यहाँ पर दोस्तों मैच कर जो है तो मायने रखता है। आपको पता होगा कि पिछले चक्कर अगर मैं बात करूँ तो बहुत सारे भाई हमारे ऐसे हैं जिन्होंने पॉइंट फाइव, पॉइंट सेवन इस तरह से वो कटा फाइनल लिस्ट में बाहर हुए हैं। तो ऐसा होता है, तो ये आपको पछतावा बाद में रहेगा। तो आप ऐसा करो कि दस नंबर, पाँच नंबर, दो नंबर, तीन नंबर डायरेक्ट ऊपर ही रहो, तो आपका यही आएगा, यही टाइम है। आप मान के हम चलते हैं कि मान लीजिए आपका जनवरी में रिजल्ट आ गया, ठीक है, आपको फिजिकल के लिए टाइम अगर पंद्रह दिन का दिया गया, रिजल्ट जैसे आ गया, इसके बाद आपको पंद्रह दिन के लिए बोल दिया कि आपको ग्राउंड में आना है, फिजिकल आपका होने वाला है। तो क्या आप पंद्रह दिन में दोस्तों यहाँ पर प्रिपेयर हैं? फिजिकल में आप नंबर अच्छा खासा ला सकते हैं कि आपके फिर दो महीने का टाइम आप मांगोगे, जो कि ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि आपको ये पता होगा कि गर्मी का टाइम आ जाएगा तो फिजिकल में चीज़ें जो है तो निगेटिव आती हैं। ये थोड़ा सा अभी संभव है, तो ये मुश्किल होगा कि आपको गर्मी के लिए जो है तो वेट किया जाएगा कि आपको दो महीने का टाइम ले, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो आप अभी जो कर सकते हो तो ठंड में करो, अपना फिजिकल में और चार चांद लगा सकते हो, जितना ज़्यादा मेहनत कर सकते हो अभी हो सकता है। गर्मी में आपको थोड़ा सा मुश्किल और फिजिकल भी अभी होगा, लगभग लगभग फरवरी में यहाँ पर आपको फिजिकल की बात की जा रही है, जहाँ तक अभी न्यूज आ रहा है तो फरवरी में आपको फिजिकल यहाँ पर चालू हो जाएगा। तो ये मान के आप चलना है कि आपको जो रिजल्ट है कभी भी आ सकता है। अपना जो फिजिकल है अपना उसमें ध्यान दो आप, ना कि ये सब में कि रिजल्ट ये सब ठीक है दिमाग में चलता है, लेकिन थोड़ा सा आपको इसको इग्नोर करते रहना है, क्योंकि फिजिकल अगर आपका बना है, अगर फिजिकल में आपका नाइन्टी प्लस या अस्सी प्लस नंबर आ रहा है तब तो आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है, आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं मानता हूँ कि फिजिकल में नंबर इतना अस्सी प्लस सभी का है ना अभी थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि कट ऑफ जो है तो हाई जाएगा। अगर आपका नंबर इतना आ रहा है तो ऐसा नहीं है कि सभी का आ रहा है, तो आपको ये करना है कि फिजिकल लगातार करते रहना है।